जनजाती युवा अदान प्रदान कारिक्रम के तहत शुकरवार को बस स्टेंड के नीचे स्थित सियार पेफ सातवी बटालियन कैंप से 20 युवक युवतियों को उत्राखंट के दहरादून के लिए रवाना किया गया। बताय गया कि नहरु युवा केंद्र के सहयोग से सियार पेफ के अधिकारी तथा महिला कॉंस्टेबल की निगरानी में गाइडलाइन की अनुरूप दहरादून रवाना किया गया। इस मौके पर जा रहे युवक युवतियों को आवश्यक किट भी उपलब्ट कराया। पर देश भेजा जाता है जहां जाकर युवक युवतिया वहां के रहन सहन परिवेश बोलचाल काम धंदे संस्कृति आदी की जानकारी प्राप्त करते हुए और पुनहा अपने घर लोट कर अपने गाउ समाज में इसकी जानकारी शेयर करते हैं। ताकि लोग ज्याद से ज्यादा दूसरे प्रदेशों की रहन शेहन उद्योग धंदे खान पान आदी की समूचित जानकारी प्राप्त कर सके। मौकी परूप कमांडेंट नवीन विश्वकर्मा अच्छे लाल सिंग यादव अन्यस्यार पेफ साथवी बचालियन के अधिकारी मौजूद थे। लड़के जहां जाते हैं जीजेगा वहां के लोकल बच्चों के साथ मिलते हैं वहांसे उनके बारे में आर्थिक समाजिक भासाई ग्यान या अन्यप्रदार के इतने भी कल्च्रल चीजिशूद हैं उनको सीखते हैं इसी संदर्व में ये कारिक्रम से लिए आपकी सुरक् से लगतार बीमा के शेतर में अन्वरत अपनी सेवा दे रहे श्री राम लाइफ एंशूरेंस जो पूरे भारत में 4000 शाखाओं से भी अधिक मजबूत नेट्वर्क बना चुकी है एवं भारत के प्रतेक परिवार को बीमा सुरक्षा प्रदान करना ही इस कंपनी का मुख्य अपना और अपने परिवार की सुरक्षा ही जीवन का परमानन है इसलिए अब आपके शहर गिरिधी में भी श्री राम लाइफ इंशूरेंस जिले के समस्त परिवार को बीमा सुरक्षा प्रदान करने आ गई है इतना ही नहीं यहां अभ्यार्थियों को नौकरी तथा लोक जाम मंदेर गिरिधी